नमस्कार दोस्तों, electric scooter लेने का सोच रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई भी electric scooter आपको पसंद नहीं आई है तो ये पांच electric scooter जो आने वाली है आपको पसंद आ सकती हैं। सबसे मेन बात इन इलेक्ट्रिक स्कूटरों का ये है कि ये आपको इंडियन ब्रांड electric scooter मिल जाएंगी और इनमें से तो दो तीन ऐसी कंपनियां हैं जो कि पिछले कई सालों से अच्छा करती आ रही हैं, तो इन इलेक्ट्रिक स्कूटरों कंपनियों पे ज़्यादा भरोसा किया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके ये पांच आने वाले इलेक्ट्रिक स्कूटरों के बारे में जान लेते हैं कि ये कब तक आएंगी, इनका प्राइस क्या होने वाला है और इनमें हमें क्या-क्या फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं। मैं सिद्धार्थ कुमार और आप सभी का EV Hindi में स्वागत है। तो जो हमें पांचवें नंबर पे electric scooter देखने को मिल जाती है वो है लाइगर की लाइगर एक्स। इसमें तो जो सबसे मेन चीज़ है ये electric scooter ऑटो बैलेंसिंग के साथ आती है और ये पहली ऐसी electric scooter है जो कि ये फीचर प्रोवाइड कर रही है। इस electric scooter को ऑटो एक्सपो 2023 में अनवील किया गया था। ये मुंबई बेस्ड कंपनी है। इसमें आपको लिक्विड कूल बैटरी पैक देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे, लाइगर एक्स और Liger X plus. Liger X plus में आपको 100 किलोमीटर तक का रेंज देखने को मिल जाएगा और चार्जिंग होने में ये गाड़ी लगभग चार से साढ़े चार घंटे करीब ले लेगी। ये टॉप एंड वेरिएंट होने वाली है और लाइगर एक्स बेस वेरिएंट होने वाली है। उसमें आपको 60 किलोमीटर का रेंज देखने को मिल जाएगा और तीन घंटे में गाड़ी चार्ज हो जाएगी। इस electric scooter में आपको टी एफ टी कंसोल भी देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप हर एक फीचर का फ़ायदा उठा पाएंगे। तो अब बात करते हैं इस electric scooter के प्राइस के बारे में। तो जो बेस वेरिएंट वाली electric scooter है वो आपको अस्सी हज़ार तक देखने को मिल जाएगी और जो टॉप एंड वेरिएंट है वो आपको एक लाख या एक लाख दस हज़ार तक देखने को मिल सकती है। बात की जाए इसके आने की तो ये electric scooter 2024 के स्टार्टिंग में आ जाएगी। अब बात करते हैं फोर्थ पोजीशन पे आने वाली electric scooter के बारे में। तो फोर्थ पोजीशन पर है हमारे पास रिवोट की एन एक्स हंड्रेड। ये बेसिकली इंडिया की टोटल बनाई गई electric scooter है। इस electric scooter का अभी के टाइम पे बहुत ही हाइप मचा हुआ है और सभी लोगों के जुबानों पे सिर्फ यही electric scooter चल रही है। सबसे मेन चीज़ है कि ये electric scooter 23 अक्टूबर 2023 को लॉन्च होने वाली है और जो इस electric scooter को खास बनाते हैं इसके रेंज और जो इसमें नए नए एडवांस फीचर दिए गए हैं वो वाले। सबसे पहले तो इसमें आपको 280 किलोमीटर का टॉप एंड वेरिएंट में रेंज देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको तीन वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे। एक में आपको 200 किलोमीटर का रेंज देखने को मिल जाएगा और एक में 100 किलोमीटर का रेंज देखने को मिल जाएगा। बात की जाए एडवांस फीचर की तो इसमें आपको डैश कैम कैमरा देखने को मिल जाएगा, जो कि कार वाला फीचर है, जिस कैमरा की मदद से आप अलग-अलग एडवांटेज उठा पाएंगे। इसके अलावा आपको इसमें हाइड्रोलिक बूट ओपनिंग देखने को मिल जाता है। स्टैंड के पास आप अपना पैर स्वाइप करेंगे तो आपका बूट स्पेस ओपन हो जाएगा बिना आपके कोई कसमकस किए ही। इसके अलावा इस electric scooter में आप अपना प्रोफाइल भी कस्टमाइज कर सकते हैं पर्सन के मुताबिक। अगर किसी को गाड़ी देना चाहते हैं तो उसके मुताबिक टॉप स्पीड, रेंज और टाइमिंग सेट कर पाएंगे। तो इन सारी फीचरों के कारण ये electric scooter काफ़ी अलग बन चुकी है और इस electric scooter का काफ़ी हाइप मार्केट में देखने को मिल रहा है। हर लोगों के जुबान पे सिर्फ यही electric scooter का नाम है। बात की जाए प्राइसिंग की, एक एक्सपेक्टेड किया जा रहा है कि जो टॉप एंड वेरिएंट आएगी वो डेढ़ लाख तक देखने को मिल जाएगी और जो सबसे लो एंड वेरिएंट आएगी, बेस मॉडल वाली वेरिएंट, वो हमें एक लाख तक देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं तीसरी electric scooter की, तो तीसरी electric scooter है सुजुकी की बर्गमैन। इसमें आपको 100 किलोमीटर से लेकर 150 किलोमीटर तक का रेंज देखने को मिल जाएगा। मॉडर्न मोटर दिया गया है, रिमूवेबल बैटरी भी आपको देखने को मिल जाएगी इस electric scooter में। और इस electric scooter का टेस्टिंग काफ़ी जोरों शोर से चल रहा है और टेस्टिंग के काफ़ी फुटेज वायरल भी हो चुके हैं। तो ये electric scooter हमें जल्द से जल्द ही देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा सुजुकी कोई पहचान की मोहताज नहीं है, आप लोगों ने बहुत ही सुना होगा और ये नाइन्टीज़ के ज़माने की सबसे फेमस मोटरसाइकिल कंपनियों में से एक है। बर्गमैन आपको पेट्रोल वाले वेरिएंट में भी देखने को मिल जाएगी, लेकिन ये इलेक्ट्रिक वेरिएंट में काफ़ी तबाही मचा सकती है और काफ़ी कंपनियों को तगड़ा टक्कर दे सकती है। बात की जाए इस electric scooter सुजुकी बर्गमैन के एक्सपेक्टेड प्राइस के बारे में, तो ये electric scooter हमें एक लाख बीस हज़ार तक देखने को मिल सकती है। बात की जाए इसकी लॉन्चिंग के बारे में, तो ये electric scooter 2024 के मार्च तक हमें देखने को मिल जाएंगी। क्योंकि ये ट्रस्टेबल ब्रांड है तो ये कोई चूक नहीं करना चाहते, इसीलिए इनका टेस्टिंग काफ़ी जोरों शोर से चल रहा है और काफ़ी दिनों से चल रहा है। तो ये electric scooter 2024 के मार्च तक देखने को मिल सकती है। तो सेकंड पोजीशन पे है गोगरो की गोगरो इलेक्ट्रिक। यह electric scooter काफ़ी तगड़ी कॉम्पिटिटर मानी जा सकती है इंडियन मार्केट में। यह एक ग्लोबल प्लेयर है तो इसको काफी अनुभव है कैसे मार्केटिंग को हैंडल किया जाता है। और ये बात फिक्स है कि ये electric scooter भारत में बहुत सारी electric scooter कंपनियों का छुट्टी करने वाला है। बात की जाए रेंज के बारे में, तो इसमें हमें डेढ़ सौ किलोमीटर तक का रेंज देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको स्वैपेबल बैटरी देखने को मिलेगा, जिसके मदद से बैटरी का लाइफ भी ज़्यादा हो जाता है दूसरे इलेक्ट्रिक स्कूटरों के बैटरियों के कंपैरिजन में। और सबसे मेन बेनिफिट इस electric scooter का यह है कि इसके बैटरी को मात्र हम छह सेकंड में ही चार्ज कर पाएंगे स्वैप स्टेशन पे जाके। इसमें हमें सात किलोवाट का मोटर भी देखने को मिल जाएगा। प्राइस की बात की जाए तो इस electric scooter का प्राइस एक लाख तीस हजार से लेके एक लाख पचास हजार तक हो सकता है। आने की संभावना की बात की जाए तो ये electric scooter भी आपको 2024 के मार्च तक देखने को मिल जाएंगी पूरे इंडिया में। अब बात करते हैं नंबर वन पे आने वाली electric scooter के बारे में, जिसका लोगों को काफी बेसब्री से इंतजार है, तो वो है होंडा की एक्टिवा इलेक्ट्रिक वर्जन में। इस honda activa इलेक्ट्रिक वर्जन को 2023 में ही लॉन्च करना था, लेकिन गवर्नमेंट के कुछ अलग नियमों के कारण कंपनी ने इसमें डिले कर दिया। बात की जाए इसके रेंज के बारे में, तो इसमें हमें सौ से लेके डेढ़ सौ किलोमीटर तक का रेंज देखने को मिल जाएगा और इसमें भी आपको स्वैपेबल बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके मदद से इस स्कूटर का बैटरी का लाइफ ज़्यादा हो जाता है अलग स्कूटर का बैटरियों के कंपैरिजन में। टॉप स्पीड भी सेम आपको जो पेट्रोल वाली वेरिएंट हमें देखने को मिल जाती है उतना ही देखने को मिलेगा। और इसके ब्रांडिंग के बारे में बात करना ही तो बेवकूफ़ी है। कितने सालों से होंडा क्या करते आ रहा है वे सब हमने देखा है। एक्टिवा जैसी सबसे अच्छी electric scooter भी बना के होंडा कंपनी ने ही दिया, जो कि अभी भारत के मार्केट में पूरा तबाही मचा चुका है। तो यही उम्मीद किया जा रहा है कि इसकी इलेक्ट्रिक वेरिएंट भी भारत में वैसा ही तबाही मचाएगा जैसा कि पेट्रोल वाले ने मचाया है, और कहीं उससे ज़्यादा ही मचाए, क्योंकि इलेक्ट्रिक ही हमारा फ्यूचर होने वाला है। और अगले कुछ सालों में 70 टू 80 परसेंट हमें इलेक्ट्रिक व्हीकल ही देखने को रोड पे मिलेंगी। तो उम्मीद है कि honda Activa electric Honda Activa petrol के कंपैरिजन में ज़्यादा ग्रो कर पाएगी। बात की जाए इसके प्राइसिंग के बारे में तो ये हमें जो पेट्रोल वाली वेरिएंट देखने को मिलती है उससे 10 से बीस हज़ार महंगा देखने को मिल जाएंगी। और इसके लॉन्चिंग के बारे में बात की जाए तो ये electric scooter हमें अप्रैल 2024 तक देखने को मिल जाएगी। तो ये थी पांच आने वाले electric scooter. अभी भी आपके मन में इन इलेक्ट्रिक स्कूटरों के रिलेटेड या किसी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल के रिलेटेड किसी प्रकार का क्वेश्चन आपके मन में है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कर दें। और उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट इलेक्ट्रिक व्हीकल के रिलेटेड मिलता रहे। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।